हेलो एवरीवन, आज हम करेंगे वर्कशीट नंबर 145। आज की हमारी हिंदी की वर्कशीट है। डेट है 31 दिसंबर 2020। हिंदी का पाठ एक दिन की बादशाहत हमने पढ़ा था और पिछली हमने वर्कशीट उसके बेसिस पर की भी थी। आज हम उसी को आगे कंटिन्यू करेंगे। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? बच्चों, हम सब ने मिलकर पाठ एक दिन की बादशाहत को अच्छे से पढ़ा और इस कहानी के पात्रों को जाना। आइए अब पाठ पर आधारित इन प्रश्नों के उत्तर देने का प्रयास करें। प्रश्न 1, निम्नलिखित वाक्य पाठ में किसने कहा और किससे कहा, नीचे दी गई तालिका में लिखिए। नीचे हमें कुछ सेंटेंसेस दिए हैं, हमें बताना है कि ये सेंटेंसेस किसने कहे हैं और किससे कहे हैं। पहला वाक्य हमें दिया गया है, बस कीजिए अब्बा, फ़ौरन ऑफिस जाइए। ये बात किसने बोली थी? ये बात बोली थी आरिफ ने। तो आप यहाँ पर फर्स्ट वाले कॉलम में लिखेंगे किसने कहा, आरिफ ने कहा। और किससे कहा, तो यहाँ पर आप लिखेंगे अब्बा से कहा, जो हमने लिखा है। नेक्स्ट वाक्य हमें दिया गया है, रजिया जरा मुझे 5 रुपये तो देना। अब्बा ने कहा, किससे कहा? अम्मी से, या फिर आप यहाँ पर ब्रैकेट में लिख सकते हैं रजिया से। रजिया कौन है? अम्मी। अम्मी से कहा या फिर रजिया से कहा। इतनी भारी साड़ी क्यों पहनी? सलीम ने कहा, आपा से कहा। आपा से कहा था, ये कही थी ये बात जब वो फंक्शन के लिए रेडी हो रही थी। नेक्स्ट हमें दिया गया है प्रश्न 2, नीचे चित्रों में दर्शाए गए कहानी के पात्रों को पहचानिए और उनके बारे में कुछ वाक्य लिखिए। तो हमें यहाँ पर 2 पिक्चर्स दिए गए हैं, हमें इन पिक्चर्स में बताना है कि ये कौन कौन है और उनके बारे में कुछ वाक्य लिखना है। मैंने यहाँ पर कुछ वाक्य लिखे हैं, आप और ज़्यादा भी लिख सकते हैं इनके बारे में। मैंने यहाँ पर इसलिए कम लिखे क्योंकि मेरे पास स्पेस कम था। स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट पिक्चर हमारे पास आरिफ की है, तो हम आंसर में लिखेंगे आरिफ। आरिफ के बारे में हमने क्या लिखा है? आरिफ एक स्कूल जाने वाला लड़का है। इसे पाबंदी बिल्कुल पसंद नहीं है, क्योंकि जो पूरी स्टोरी हमें दी गई है वो किस बेसिस पर है कि आरिफ और सलीम को पाबंदी बिल्कुल पसंद नहीं है, लेकिन उसके घर वाले करते हैं, इसलिए वो अपने घर वालों को समझाना चाहता है कि ज़्यादा पाबंदी हो रही है, और वो उनकी जब नकल उतारता है तो उनको पता भी चल जाता है। तो आरिफ एक स्कूल जाने वाला लड़का है, इसे पाबंदी बिल्कुल पसंद नहीं है। यह बहुत अच्छी नकल उतार लेता है, क्योंकि ये बात आपा ने भी कही, ये बात अम्मी ने भी कही, ये बात अब्बा ने भी कही कि बहुत अच्छी नकल उतार लेता है। आप और भी लिख सकते हैं आरिफ के बारे में। आप क्या लिख सकते हैं कि आरिफ को खाने में मीठा बहुत पसंद है। आरिफ अपने भाई सलीम के साथ मिलकर एक दिन के अधिकार, जब बड़ों के अधिकार उनको दिए गए तो उनका बहुत अच्छे से इस्तेमाल करके और अपने पेरेंट्स को बात समझा लेता है। तो आप ये सारी चीज़ें भी लिख सकते हैं। अब हम आते हैं नेक्स्ट पिक्चर पर। नेक्स्ट पिक्चर हमें दी गई है आपा की। आपा कौन है? आपा हैं आरिफ की बड़ी बहन। तो हमारे पास हमने यहाँ पर लिखा है आपा कॉलेज जाने वाली लड़की है, यह आरिफ की बड़ी बहन है। आपा आरिफ और सलीम को हमेशा दलिया और दूध बिस्किट खाने को देती थी। आप इसके अलावा और भी लिख सकते हैं कि आपा को अपने कॉलेज के फंक्शन में साड़ी पहनकर जाना बहुत अच्छा लगता है, या आपा सलीम और आरिफ को हमेशा बोल देती है कि पुराने से कपड़े पहनो, नए कपड़े मत पहनो, कोई स्पेशल दिन नहीं है। तो इस टाइप से आप आपा के कैरेक्टर स्केच को यहाँ पर दर्शा सकते हैं। नेक्स्ट हम आते हैं क्वेश्चन नंबर 3 पर। पाठ में आए निम्नलिखित शब्दों के अर्थ संकेत पेटी में छिपे हुए हैं। शब्दों के अर्थ को ढूंढिए और उन शब्दों से वाक्य बनाने का प्रयास कीजिए। वाक्य आप लोग खुद बनाएंगे क्योंकि हम 5th class में हो गए हैं तो बहुत बड़े हो गए हैं, वाक्य हम इजीली अपने आप बना सकते हैं। शब्दों के मीनिंग हम लोग ढूंढ लेते हैं। फर्स्ट दिया है इम्तिहान। इम्तिहान होता है परीक्षा, कोई भी चीज़ का टेस्ट होना, परीक्षा। इम्तिहान का परीक्षा। तरकीब, नेक्स्ट है तरकीब, तरकीब यानी कि योजना। नेक्स्ट है रोज़, रोज़ यानी कि प्रतिदिन। नेक्स्ट है तकरार, तकरार यानी कि विवाद, लड़ाई झगड़ा। नेक्स्ट हमें दिया गया है खानसामा, खानसामा यानी कि रसोइया, जब वो खाने के लिए बोलने के लिए आया था, खानसामा। तो ये हो गया। ये आप नोटबुक में लिखेंगे ऐसे के ऐसे। पहले लिखेंगे जैसे इम्तिहान आपने लिखा, जैसे हम अपने नोटबुक में वर्ड मीनिंग लिखते हैं ऐसे इम्तिहान, और उसके आगे लिखेंगे परीक्षा, उसका अर्थ परीक्षा। तो ऐसे करके आप अपने नोटबुक में लिखेंगे। अब आते हैं हम पेरेंट्स के लिए आज क्या सजेशन दिया गया है। पेरेंट्स के लिए दिया है बच्चों ने बच्चों से उनके मित्रों के बारे में बात करें और उनसे यह जानने का प्रयास करें कि उनके मित्रों की ऐसी कौन कौन सी विशेषताएं हैं जिनके कारण वे उनके मित्र हैं। यानी कि अपने फ्रेंड्स के बारे में आप अपने पेरेंट्स से डिस्कस करेंगे और आपको बताएंगे कि आपके फ्रेंड्स में आपको क्या क्या अच्छा लगता है, उनकी क्या क्या विशेषताएं हैं, उनकी कौन कौन सी चीज़ें आपको इतनी ज़्यादा अच्छी लगती हैं कि वो आपके फ्रेंड्स हैं। और यहाँ हमारी आज की वर्कशीट कंप्लीट होती है।